डियर ऑल, आप सभी का स्वागत है Pathfinders by Unacademy पे। जस्ट लास्ट वीक आपको ये न्यूज पता चला होगा कि जेलेंस्की ने कहा है कि दस हजार नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स जो हैं वो रशियन फोर्सेस को ज्वाइन करने जा रहे हैं against the battle with Ukraine. और ये इसीलिए because Russia अब अपने फाइनली विक्ट्री की तरफ बढ़ना चाह रहा है, वो यूक्रेन को कंप्लीटली क्रश करना चाह रहा है, जिसमें north Korea Russia के समर्थन में आया है। अब जेलेंस्की का यह बयान तो इनफैक्ट 18 अक्टूबर 2024 को आया था, बट इसके एक वीक पहले South Korea के डिफेंस मिनिस्टर ने अपने इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन के हवाले ये न्यूज दिया कि नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स भेजे नहीं जाएंगे। ऑलरेडी नॉर्थ कोरियन ट्रूप्स इस समय रशियन ट्रूप्स के साथ मिलकर यूक्रेन के अगेंस्ट लड़ाई को कर रहे हैं। और इनफैक्ट जो South Korea के डिफेंस मिनिस्टर है उन्होंने ये भी कहा कि north Korea आने वाले टाइम में और भी ट्रूप्स रशिया को भेजने जा रहा है। फिर फाइनली जेलेंस्की का अपना इंटेलिजेंस कुछ आया होगा तो जेलेंस्की ने बात यही बात कंफर्म किया और जेलेंस्की ने कहा कि जी हाँ, दस हजार एलीट ट्रूप्स north Korea के वो प्रिपेयर हो रहे हैं रशियन फोर्सेस को ज्वाइन करने के लिए। और जेलेंस्की जो अपने आप को हीरो मानते हैं उन्होंने इस बात को कह दिया कि ये वर्ल्ड वॉर वाला सिचुएशन हो जाएगा, क्योंकि अभी तक कोई भी तीसरे कंट्री के आर्म्ड फोर्स इस बैटल ग्राउंड में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हुए हैं। ऑल्दो यूक्रेन को arms and ammunition western country ने दिया है, बट क्या अमेरिका के ट्रूप्स यूक्रेन में लड़ रहे हैं? नहीं। तो इसीलिए जेलेंस्की ने इस बात को बहुत ज्यादा कह दिया कि भाई अगर आप ट्रूप्स भेजोगे तो एक तरीके से आप इन्वॉल्व हो रहे हो इस वॉर में, और ये we are heading towards a world war. अब ये जो north Korea और रशिया ने ट्रूप, north Korea ने रशिया को ट्रूप्स भेजा है कि नहीं भेजा है, इसके ऊपर ना ही रशिया और ना ही north Korea ने कोई पब्लिक कंफर्मेशन किया है। तो ये एक तरीके से बहुत ज्यादा प्रिडिक्टेबल है कि ऐसा भेजा ही होगा, क्योंकि डिप्लोमेसी जो दिखता है वो होता नहीं है, बैक the channel बहुत सारे चीज चलते हैं। और ये इसीलिए और प्रेडिक्टेबल था because North Korea और रशिया की जो इस समय दोस्ती है ये बहुत ज्यादा गहरी हो चुकी है। इनफैक्ट आप इस फोटो को देख सकते हैं, पुतिन जो है पुतिन जो है वो 25 साल के बाद north Korea Visit करते हैं और उन दोनों के बीच में एक हिस्टोरिक एग्रीमेंट होता है, एक मिलिट्री अलायंस में ये दोनों एंटर कर जाते हैं। और इस मिलिट्री अलायंस में इन दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे के लिए प्रॉमिस किया है कि अगर रशिया या north Korea किसी भी तीसरे कंट्री का एग्रेशन झेलेगा, किसी भी तीसरे कंट्री उन दोनों को प्रोवोक करती है, तो ये दोनों कंट्री एक दूसरे की पूर्ण तरीके से सहायता करेंगे, चाहे वो ट्रूप्स हो जाए, चाहे वो आर्म्ड फोर्स हो जाए, what ever it may be. तो एक तरीके से इन दोनों के बीच में मिलिट्री अलायंस है। तो इस बात में कोई बहुत सरप्राइज नहीं है कि रश north Korea ने भेजा है कि नहीं भेजा है रशिया। अब बात यह आ जाता है कि आज के न्यूज में हुआ क्या है कि South Korea बहुत डर चुका है। South Korea में एक पैनिक है, हड़कंप है, और ये हड़कंप इसीलिए है because recent times में north Korea Kim Jong Un ने धमकी भी दिया है कि South Korea को हम डिस्ट्रॉय कर देंगे न्यूक्लियर वेपन से।
अब आप समझिए South Korea, उसके पास तो Nuclear वेपन है नहीं, वो तो अमेरिका के Nuclear अम्ब्रेला के अंदर रहता है। अब प्रॉब्लम ये हो गया है कि जब north korea russia की मदद कर रहा है तो कोई दोस्ती तो एक तरफा नहीं होता है। अरे भाई, russia ने भी तो north korea को कुछ मदद किया होगा, हो सकता है north korea के Nuclear कैपेबिलिटी को और बढ़ाया हो, हो सकता है मिसाइल सिस्टम को और स्ट्रेंथन किया हो, और उसी चीज को north Korea South Korea के अगेंस्ट यूज कर सकता है। तो इसीलिए की वजह से South Korea को एक पैनिक आ गया है कि ये दोस्ती में russia कितना ज्यादा फायदा पहुंचाएगा north korea को, ये आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं। इसलिए South Korea अपना स्ट्रैटेजी ढूंढ रहा है, पहला चीज। दूसरा चीज हम क्या बात करेंगे कि अभी तक South Korea nuclear umbrella जो अमेरिका प्रोवाइड करता है कि अगर South Korea में आप अटैक करोगे तो हम South Korea को बचाएंगे, बट आज कोई अमेरिका की बात को ट्रस्ट करता है? आज अमेरिका किस तरीके से तालिबान छोड़ के भागा, आज अमेरिका इतना ज्यादा ukraine में आग लगाया कि ukraine को आज बर्बाद होना पड़ा, तो आज अमेरिका के जो लेजिटिमेसी है उसमें डिक्लाइन आया है। तो क्या South Korea को आज रियली ट्रस्ट है अमेरिका पे कि अमेरिका कल को रियली हमें बचाएगा, या केवल वो इस तरीके की बातचीत करता है? उसके अगेंस्ट South Korea अपने आप को तैयार कर रहा है, और वो कैसे तैयार कर रहा है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, वो बहुत जियोपॉलिटिकली सेंसिटिव मुद्दा है जिसपे आज इस सेशन में हम लोग बात करेंगे। तो जरूर बने रहें, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा वीडियो को। स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए आप अगर एनरोल करना चाहते हैं तो 25 अक्टूबर को है, जरूर एनरोल करें। अगर आप अपने पढ़ाई की प्रोडक्टिविटी बढ़ाना चाहते हैं तो पढ़ाई के साथ रिवीजन और नोट्स मेकिंग, ये दोनों बहुत बड़ी कला है, और ये कला इन द फैक्ट साइंस है। साइंस क्या कहता है उसके बेसिस पे मैं आपको एक वेल रिसर्च तरीके से इस वेबिनार को आ, मैं आपको बताऊंगा। आप जरूर एनरोल करें। 25 अक्टूबर को 5 बजे शाम को फ्री वेबिनार है। बैचेस की बात करें तो न्यू दिल्ली के करोल बाग में इंग्लिश मीडियम के बैचेस 24 अक्टूबर को, मुखर्जी नगर के हिंदी मीडियम में बैचेस 21 अक्टूबर को, Prayagraj में हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के बैचेस इन स्पेसिफिक डेट्स को, और पटना में भी हमारे बैचेस स्टार्ट होने जा रहे हैं। आपको पता है कि Unacademy IAS comprehensive GS course के अलावा CSAT, essay writing course, comprehensive current affairs, full length test series और ऑप्शनल कोर्स को भी प्रोवाइड करता है। इन सारे इंफॉर्मेशन के लिए आपको हमारे ऑफलाइन ब्रांचेस पे Visit करना होगा, या नहीं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं जहां पे आपको ये सारे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किए जाएंगे। अब South Korea को देखिए क्या डर लगा है रिसेंट टाइम्स में। South Korea का कहना है कि russia जो है वो north korea का जो ये मदद है उसके बदले में russia रिवॉर्ड करेगा north korea को by giving it sophisticated weapon technologies.
Which will boost the North Korea's nuclear and missile program that can target South Korea. तो रशिया north Korea को ऐसे सोफिस्टिकेटेड वेपन टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगा जिससे north Korea अपने न्यूक्लियर मिसाइल सिस्टम और बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को स्ट्रेंथन कर सकता है, जो वो South Korea के अगेंस्ट यूज कर सकता है। साउथ South Korea का कहना है कि north Korea जो है वो इस हाईटेक टेक्नोलॉजी जो रशिया प्रोवाइड करेगा उससे अपने न्यूक्लियर मिसाइल्स को और परफेक्ट कर सकता है और वेल कैलिब्रेट कर सकता है कि वो South Korea के अगेंस्ट उसको यूज कर सके। साथ ही साथ जो अपना आउटडेटेड कन्वेंशनल वेपन सिस्टम है उसको भी मॉडर्नाइज करे। तो ये रिसेंट टाइम्स में, अभी रशिया यूक्रेन वॉर को तो भैया दो साल हो गए, लेकिन रिसेंट टाइम्स में South Korea को पैनिक है because north Korea Russia को इस समय खूब मदद कर रहा है। तो रशिया क्या रिवॉर्ड करेगा north Korea में, इसी बात पे South Korea को पैनिक हो चुका है। तो South Korea अब अपना स्ट्रैटेजी बना रहा है। South Korea ने कहा है कि डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिक और मिलिट्री ऑप्शंस हमारे ऑप्शंस में है, और South Korea ने यह भी कहा है कि हम डिफेंसिव और ऑफेंसिव वेपन्स को यूक्रेन भेजेंगे। याद रखिएगा South Korea एक नाटो कंट्री नहीं है और अभी तक South Korea ने यूक्रेन को कुछ खास मिलिट्री वेपन ऐसा नहीं दिया है, लेकिन अब South Korea ने कहा है कि हम डिफेंसिव और ऑफेंसिव दोनों वेपन यूक्रेन को दे सकते हैं और बाकी डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिक और मिलिट्री ऑप्शंस को भी हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। लेकिन एक जो सबसे खास बात, South Korea ने कहा है कि न्यूक्लियर वेपन भी एक पॉलिसी ऑप्शन है मेरे पास। न्यूक्लियर वेपन, कि हम न्यूक्लियर वेपन को बनाने की भी प्रयास शुरू कर सकते हैं, जिस तरीके का खतरा north Korea से आ रहा है, तो अब हमें न्यूक्लियर वेपन को भी बनाने की सोचनी चाहिए। अब बात यह आता है यार अमेरिका तो आपको न्यूक्लियर कवर दे ही रहा है, अमेरिका ने तो प्रॉमिस किया ना South Korea को कि अगर South Korea के ऊपर कोई न्यूक्लियर अटैक करता है तो अमेरिका उस कंट्री के ऊपर न्यूक्लियर अटैक करता है। तो जब South Korea इस न्यूक्लियर अम्ब्रेला में जी रहा है तो क्यों उसको अपना न्यूक्लियर वेपन बनाना पड़ रहा है? उसके रीजन समझिए आप, हो क्या, चल क्या रहा है। इसी चीज को सी राजा मोहन ने इंडियन एक्सप्रेस में कहा है कि कैसे रशिया यूक्रेन का वॉर एशिया में न्यूक्लियर लैंडस्केप को बदल देगा। देखिए हुआ क्या कि यूक्रेन को अभी तक लगता था कि ऑल्दो ये नाटो का सदस्य नहीं है, लेकिन अमेरिका इसको सिक्योरिटी कवर प्रोवाइड करता है और रशिया कभी भी इसको अटैक नहीं कर सकता है। अमेरिका का जो डेटरेंस है वो काम करेगा और रशिया को वो रोकेगा कि यूक्रेन के अगेंस्ट कभी डायरेक्ट वॉर को स्टार्ट ना करे। ऐसा हुआ क्या? नहीं हुआ। रशिया ने अटैक किया। अब अमेरिका खाली वेपन्स भेज रहा है जिससे वो खुद पैसा कमा रहा है डिफेंस इंडस्ट्री में।
फिर तालिबान से अमेरिका कैसे भागा, याद होगा आपको, अफगानिस्तान से कैसे भागा। तो आज क्या अमेरिका रियली सीरियस है या क्या आज अमेरिका इतना इन्फ्लुएंस रखता है? क्यों आज अमेरिका की डेटरेंस फेल हो गई, रशिया ने अटैक किया यूक्रेन के ऊपर? क्या अमेरिका कल को अगर north Korea South Korea पर अटैक करता है तो क्या रियली अमेरिका जो है वो South Korea को कोई डायरेक्ट सपोर्ट करेगा या खाली वेपन्स भेजेगा? तो आज ये जो अमेरिका का सिक्योरिटी कवर था, जिसके भरोसे South Korea, जिसके भरोसे Japan, जिसके भरोसे Taiwan, जिसके भरोसे ऑस्ट्रेलिया, ये सारे जो कंट्रीज हैं, आज इनका जो थ्रेट है वो चाइना, north Korea इनसे बढ़ा है। तो एक तरफ इनका खतरा बढ़ा है और दूसरी तरफ जो इनका बेस्ट फ्रेंड रहा है अमेरिका, उसकी हेजमनी डिक्लाइन हुई है, उसकी कमिटमेंट डिक्लाइन हुई है, उसकी ट्रस्ट डिक्लाइन हुई है। वो कहता कुछ और है, करता कुछ और है। इसीलिए आज आप समझिए कि ये जितने भी कंट्रीज हैं जो अमेरिका के Nuclear अम्ब्रेला में जी रहे थे, आज वो अमेरिका के Nuclear अम्ब्रेला से हटकर अपना खुद एक Nuclear डेटरेंस बनाना चाहते हैं, because Russia Ukraine war से समझ में आ चुका है कि nuclear weapon is the only guarantee of peace. और ये रिपोर्ट और देखिए, Taiwan जो है वो भी एक रिपोर्ट के हिसाब से Nuclear वेपन को बना रहा, जो चाइना के लिए सबसे बड़ा खतरा है। तो इस तरीके से, और ऑस्ट्रेलिया भी सेम स्ट्रैटेजी को अडॉप्ट करने जा रहा है। Japan जो ऐसा कंट्री जो Nuclear अटैक झेल चुका है, आज Japan की अगर आप लोकल मीडिया की बात करें तो वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा झिझक कर इन चीजों की तरफ बढ़ रहा है, because आज जिस तरीके से चाइना और north Korea से थ्रेट आया है इस पूरे एरिया में, आज उनको अमेरिका के उस सिक्योरिटी अम्ब्रेला पे भरोसा नहीं है। और इस चीज को बहुत बेहतरीन तरीके से सी राजा मोहन अपने इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल में लिखते हैं। सो ये था आज का पर्टिकुलर सेशन। आप अपने व्यूज को बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपके हिसाब से क्या इस तरीके से कंट्रीज Nuclear वेपन की तरफ बढ़ रहे हैं, इससे दुनिया में और पीस आएगा? और अगर Nuclear वेपन को रखने से पीस आता है तो क्या दुनिया के हर एक कंट्री को हमको Nuclear वेपन दे देना चाहिए? आपका क्या व्यू है जरूर बताएं। और South Korea north Korea का किस तरीके से प्रॉक्सी वॉर बन चुका है अब russia ukraine, अगर South Korea ukraine को और सपोर्ट करता है, north Korea russia को और सपोर्ट करता है, तो ये वॉर क्या और अब आने वाले टाइम में एस्केलेट होगा? तो इन सारे चीजों को आप सोचिए और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। See you again in the next video. Till then good bye, take care and best wishes.